ये प्रश्न शुभाशीश मुखरजी की ओर से है और वह कहते हैं मैं काले जादू का सच चाना चाहता हूँ मेरे कुछ मित्र जो बंगाली नहीं है उनका मानना है कि काले जादू का जन्म पष्चिम बंगाल में हुआ था ये वाद कितने सच है ये बड़ा ही बंगाली सवाल है वे ये नहीं पूछ रहें कि काले जादू का सच क्या है वे पूछ रहें कि इसके शुरुआत पश्चिम बंगाल में हुई थी या नहीं केरल के लोग मानते हैं कि ये केरल से आया है दोनों जगह के लोग कुछ एक जैसे हैं दोनों मचली बहुत खाते हैं तो इस देश में एक समय था जब एक फैमिली डॉक्टर की तरह एक भूत प्रेत डॉक्टर भी होता था लगबग हर परिवार इन चीजों के बारे में किसी से सलाह लेता था क्योंकि ये विद्याई इतनी जादा पहली हुई थी क्या इसकी शुरुवात बंगाल में हुई थी या इसकी शुरुवात केरल में हुई थी नहीं मुझे लगता है कि आज केरल और बंगाल में सबसे ज़ादा बचा हुआ है अन्य जगों पर ये थोड़ा मिट गया है मूल रूप से आप तंत्रविद्या की बात कर रहे हैं तंत्रविद्या अपनी उर्जा के इस्तमाल से खास असर पैदा करने की एक विशेश टकनीक है पर दुर्भागे से इसके बारे में बुरी बातें बहुत जादा पहल गई हैं क्योंकि बुरी चीजों की मांग जादा थी इसलिए लोगों ने इसका अच्छे से जादा बुरा इस्तमाल किया इसके अच्छे प्रयोग भी होते हैं ये किसी भी अन्य तकनी की तरह है आप इसका अच्छा या बुरा इस्तमाल कर सकते हैं दुर्भागे से बुरा इस्तमाल अच्छे इस्तमाल से बहुत जादा होने लगा, तो लोगों को लगता है तंत्र विद्या मतलब कुछ बुरा होता है, नहीं, दुर्भागे से इसका बुरा इस्तमाल होने लगा है, इसके अच्छे प्रयोग भी होते हैं, अच्छे प्रज़ों की मांग जादा होने की वज़स से इसका इस्तमाल हो रहा है। इसलिए इसकी बुरी छवी बन गई है। तंत्र विद्या ऐसी होती है। देखिए, अभी आप सभी के पास फोन है। मान लीजिए, सौ साल पहले आपके पास एक फोन होता, सेलफोन होता। तो आप तंत्र विद्या जानने का दावा कर सकते थे, क्योंकि आप फोन निकालकर किसी से अमेरिका में बात कर पाते, सब हूँ कापने लगते, ठीक है। हाँ या ना। तो तंत्र विद्या बस एक तकनीक है, आप अपनी उर्जा का प्रियोग करके किसी को संदेश भेज सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे आधुनिक तकनीक जादा से जादा सुक्ष्म हो रही है, तंत्र की जरुरत कम हो रही है, काफी तेजी से कम हो रही है, क्योंकि बहुत सी च पहले ऐसा करने में बहुत जादा समय और उर्जा लगती थी, अब संदेश चला जाता है, तो संदेश भेजने के काम में अब तंत्र की बिल्कुल जरुवत नहीं है, वरना तंत्र का मुख्य उप्योग एक अलग तरीके से संदेश भेजने के लिए होता था, आपने टेली प जाती है, तो तंत्र या तंत्र की जरुवत कम हो रही है, जरुरत बस कम होती जा रही है, और शायद तंत्र विद्या की कई ज़रुतें खत्म हो जाएंगी, कुछ चीजे हैं जो आप कर सकते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात ये है, कि अगर हम ऐसा समाज बनाएं, क जादातर तकनीक का इस्तमाल हथियार, बम, नूकलियर बम और जादा से जादा विनाशकारी चीज़ें बनाने के लिए हो रहा है। उस तकनीक का इस्तमाल कहीं और हो सकता था। पूरी तरह सकारात्मक चीज़ें की जा सकती थी। पर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि मांग बुरी चीज़ों की है। तंत्र के साथ भी यही हुआ। आपके मुखरजी मित्र। मैंने ऐसा सुना है कि तंत्र विद्या में केरल आज भी सबसे आगे है। उसके बाद पश्यम बंगाल है। और फिर कुछ उत्तर पूर्वी राज्ये हैं। लेकिन वहां की तंत्र विद्या केरल की तंत्र विद्या काफी जटिल है। आप उत्तरी अमरिका के कभीलों में भी तंत्र विद्या की काफी मौजूदगी पाएंगे। लेकिन बहुत बुनियादी तंत्र विद्या मुख्य रूप से संदेश भेजने के लिए। पर अब उन सभी के पास स्मार्टफोन है इसलिए इसकी जरुवत घट रही है। मुझे लगता है कि एक समय था जब कश्मीर में काफी तंत्र विद्या थी। बेंगौल, केरल, उत्तरपूर्व और आंध्र प्रदेश और उडिशा के कुछ भाग। लेकिन आजकल धंदा मंदा है। और यह कि यह देश समय से देड़ हजार वर्स पीछे क्या बताने की किरपा करेंगे कि विस्वास और अन्ध्विस्वास की परक्या है। और क्या आज के विस्वास कल अन्ध्विस्वास नहीं हो जाएंगे। यह भी बताने की अन्गंपा करेंगे कि कोई व्यक्ति या जन जैसे प्रत्यक व्यक्ति जन्मता है और मरता है, उसी तरह प्रत्यक विश्वास एक दिन अंध विश्वास बन जाता है, अंध विश्वास विश्वास की लास है, जिसमें से प्राणों का हंसा उड़ गया, तुम ने अपनी मा को कितना प्रेम किया था, फिर एक दिन मा चल बसी, अब उसकी लास थोड़ी रखे बैठे रहोगे, लास रखोगे तो जीनों नुस्किल हो जाये, सारा घर बद्दू से भर जाये, और ऐसी लासें इखटी करते गए, एक दिन पिता चल बसेंगे, ऐसी लासें इखटी करते गए, तो घर में जीना असंबल हो जायेगा, मुर्दे इतने हो जाएंगे कि जिन्दा रहेंगे कहा जिन्दा रहेंगे कैसे इसलिए मा बड़ी प्यारी थी लेकिन जब चल बसी तो फिर तुम देर नहीं करते अर्थी बांधने में और तुम अगर देर करो भी मौले वाले जल्दी से बांधने लगते आखेर उनको भी तो जीना है तुम रोने दोने में लगे हो मौले के लोग जल्दी से बांस लखड़ी खटा करने लगते क्योंकि उनके घर जब कोई मरता तब तुम बांस लखड़ी खटा कर दे तो ये पारसपर्ग लेंदेन देर नहीं लगती कोई मरा की लास उठी पल-पल घर में लास रखना कठिन हो जाता और ऐसा नहीं कि तुम्हें मा से प्रेम न था खुब था प्रेम छाती पीट के रो रहे हो मगर फिर भी रोते रहोगे और ले चले अंडिया लटका कर रोते रहोगे और चटा दोगे जाकर अर्थी पर रोते रहोगे और आग लगा दोगे ये करना ही होगा ऐसी ही अवस्था बिस्वास और अंधविस्वास की विश्वास जीवंत जब होता है सत्य और जब सत्य के बीतर से प्राम्ठो उट जाते सिर्फ क्रियाकान रह जाताए मगर तुम उसी क्रियाकान धोते रहते हो तब अंध विश्वास आँख वाला विश्वास तो जीवंत होता है अंधा विश्वास मुर्दा होता है जिससे किसी ने बुद्ध को देखा उस अपूर्व जोती को और कोई जुग गया चर्णों में यह विश्वास जुखने की न तो योजना बनाए थी न जुखने का कोई इरादा लेकर आये थे लिकिन जुख गये जुख जाना पड़ा जोती ऐसी थी प्रभा ऐसी थी रुखना सके पता ही न चला कब जुख गये यह तो एक जीवंत घटना है और इसमें रस है और इसमें गहरे अभिप्राएं इसमें भाव की धड़कन है इसमें सांस चल रही जब कोई इस बुद्ध को देखकर उन आखों में जांक कर उन चरुनों की महमों में सिर्ड रख दिया है अपने अनुभो से अपनी प्रतीती से अपने साक्षाच से तब बात और है फिर ये आदमी तो जा चुका बुद्ध भी जा चुके लेकिन इसके बच्चे बुद्ध की परतीमा के सामने जुकते हैं क्योंकि बाप जुका था बुद्ध के सामने फिर बच्चों के बच्चे भी जुकते रहेंगे जुकते रहेंगे, हजारों वर्स भीच जाते, अब बुधध की पृतिमाह रखिए और लोग सिर जुका रहें, बीतर जुकने का कोई भाव नहीं, हो भी क्या, पथर की सामरे कोई जुकने का भाव होता है, नब पथर में कोई महिना है, नब पथर में कोई प्राण है, वह तो बुद्ध की नहीमा थी वह तो बुद्ध का अवतरम था जिसके सामने तुम्हारा कोई पुरुखा जुका था मगर तुम क्यों जुक रहे हो तुम कहते हैं कि हमारे बाप दादी जुकते रहे हम भी जुकेंगे तु जुकते रहो मगर तुम्हारा जुकना अंध्विश्वास है अब समजने की बात ये है कि हर अंध्विश्वास की शुरुवात में विश्वास होता है नहीं तो पैदा ही कैसे होगा कोई नानक की मस्ती से मस्त हो गया सुना नानक का गीत डोल गया नाच गया मन बहार छा गई वसंत आ गया उस वसंत में जुग जाना ही पड़ा नानक जैसा फूल खेले और कोई जुके ना अभागा है अंदर है पत्थर है उसके भीतर हिर्दे नहीं निस्प्राण है नानक जैसा फूल खेले और तुम्हारी नासा पुटों में स्वास सुगन से न भर जाए ये संभो कैसे है ये संभो तभी हो सकता है जब तुम्हारे पास कोई संबेदन सीलता ही न हो अगर थोड़ी भी संबेदन सीलता है थोड़ा भी मन से तुम्हारे भीतर जांकरत है जीवित है तो जुको गई ही लेकिन फिर सदियां बीट गई अब नानक में ही नानक की मूर्ती भी नहीं लेकिन कोई गुरुगरंथ के सान में जुक रहा है मैं एक पंजाबी घर में महमान था सुबह सुबह उठके इस नान करने जा रहा था तो बीच के कमरे से जिस से मुझे गोजनना पड़ा वहां देख के मैहरान हुआ गुरुगरंथ के लिए उन्हें बड़ा एक सिहासन बनाया हुआ था नानक को हिर्दे के सिहासन पर बिठाया था वह तो समझ में आता है मगर अब किताब को सिहासन पर बिठा दिया है वहां तक नहीं बात ठीक थी चलो तुम्हारा आदर चोका में इसलिए कि उसी सिहासन के पास एक लोटे में जल भरा रखा है चांदी का लोटा और दतोन भी रखी मैंने पूछा कि ये क्या है ये किसली रखी तुम्हें का गुरु गरंद साहब के लिए दतोन अब हद्ध हो गई तुम्हें नानक के लिए जाके लोटे में दतोन का पानी ले गए होते चांदी का सोने का लोटा ले गए होते समझ में आती बात अब किताब के लिए कि तुम रख रहे हो तुम होस में हो कि तुम पागल हो गए हो मगर इसी तरह होता है मैंने सुना एक आदमी मरा उसकी आदत थी कि बोजन के बाद रोज उठके अपनी दांच साफ करता था एक लकड़ी के टुकड़े से उसकी बच्चे छोटे छोटे थे बाप मर गया मा पहले हैं मर गई थी बच्चों को कुछ और ज़्यादा यान न था लेकिन एक बात बरावर उन्हीं याद थी कि आले में चोके के बाहरी एक लकड़ी का टुकड़ा रखा रहता था और पिता रोज भूजन के बाद उस टुकड़े सांथ कुछ करता था क्या करता था पते ने लेकिन ज़रूर कोई बात राज की रही होगी तो उन्हेंने लकड़ी का टुकड़ा रखा और जब रखी रहे तो छोटा नोटा क्या रखना उन्हें चंदन की बड़ी लकड़ी का एक टुकड़ा रखा खुब नकासी करवा के अब उसका कोई भी समदना रहा दांत के साफ करने से उससे दांस साफ हो भी नहीं सकते दांस से कुछ लेना देना देना रहा फिर बच्चे बड़े हुए उन्हेंने नया मकान बनवाया धन कमाया अब नया मकान में उन्हें सोचा कि आले में रखा है यह यादास थे अपने पुर्खों की तो क्यों ना एक छोटा सा मंदिर बना ले बात जची सभी को और अब धन पास में था तो उन्हें एक संग्मर्मर का छोटा सा मंदिर ही बना लिया उन्हें का आले में क्या रखना बाप दादे घरीब थे तो ठीक अब मंदिर बन गया संगमरमर का बड़ा मंदिर अब उसमें एक छोटे से लकड़ी के टुकड़ी को क्या रखना तो उन्हें एक बड़ा खंबा पूरा ज्जान का ज्जान ले आये होंगे कटवा के चंदन का उसमें खुद नकासी करको उसको लगा दिया मैंने सुना है कि अब उसकी पूजा चलती ही गंटा वस्ता पूजारी आता फूल चड़ाय जाते अब किसी को याद ही नहीं कि कहां से सुरुआत हो गई थी बात की जो भी इस जगत में तुम्हें अन्धविस्वास दिखाई पड़ रहे हैं उनका प्रारम में तो ज़रूर कभी विस्वास से ही हुआ था कहीं में कहीं चाहे कितनी ही बात खो गई हो चाहे आज खोजना भी संभव न रह जाए चाहे आज हमारे पास उपाय भी न रह गए हो कि हम पर्त दरपर्त इतिहास में उतर कर उनकी खोज कर सके लेकिन कहीं न कहीं प्रारम में कोई न कोई चोटी न मूटी बात रही होगी जिसमें कुछ सत्य था और जिसको किसे ने साक्षात कार किया था लेकिन फिर पीछे सभी चीजें अंदर विस्वास हो जाती बिस्वास का अर्थ होता है जो तुम्हारे अनुभाव से घटित हो अब मेरे पास लोग आते कोई मा ने सन्यास ले लिया वो अपने बेटे को ले आती कि इसको भी सन्यास दे बेटा भाग रहा है वो उसको पकड रही कि इसको सन्यास दे बेटा बैट नहीं रहा है बेटा उठ उठ जा रहा है वो उसको जो बजस्ती बिठा रहेगी इसको सन्यास दे उसकी गर्धन पकड़ दो उसका सिर मेरे चरणों में लगा रहे वो इंकार किये जा रहा है वो सिर अलग कर रहा है अब ये कोई सन्यास होगा अब इसको मैं मना करूं तो दुखी होती इसको मैं कहूं कि नहीं तो दुखी होती और मैं जानता हूं इसकी भी आर्चन क्योंकि वो कहती है घर में बेटा माला मानता है ये कहता हम भी गेरो अवस्त पहनेंगे हम भी माला पहनेंगे तो मेरी जंज़ट खड़ी कर रखी मगर इस माने तो होसपूरवक बोधपूरवक सन्यास लिया है इस बेट पर जबरजस्ती थोपा जा रहा है यह यहूं के यहूं विश्वास और अंध्विश्वास दोनों हुए जा रहे है यह कल माविदा हो जाएगी और यह बेटा सन्यासी रह जायाएगा यह सन्यासी बिलकुल थोता होगा इसका कोई मुल्य नहीं होगा कोई अर्थ नहीं होगा मगर इसको जिद रहेगी अकल रहेगी कि हमारी मा सन्यासी थी अब मा से कोई गद्दारी थोड़ी करेंगे तो पहनेंगे कपड़ा और अगर जादी दिल हो जाएगा दूसरे कपड़े पहनने का तो उपर उपर गेरुआ पहनेंगे बीतर जो अपने मौच के वो पहन लेंगे बीतर मखमली और रेश्मी कपड़े पहनेंगे उपर गेरुआ डाले रखेंगे ये अप दिन में गिर्वा पहन लिया करेंगे जब लोग देखें दाखे और रात अपने घर में मौस से जॉब में को पहनना हुआ पहनेंगे अब ये माला जूटी हो जाएगी अब इस माला मेंसे लकडी के दाने विदा हो जाएगे सोने चांदी के दाने आ जाएंगे अब ये माला नए नए अर्थ लेने लगी गी ये एक आभूशन हो जाएगी तुम ने पूछा है उस दिन भारत के प्रसंग में आपने कहा कि इस देश की बुनियादी समस्या उसके अंधर विश्वास है इस देश की ही नहीं सारी दुनियादी समस्या अंधर विश्वास इस देश की थोड़ी जादा जादा क्यों? क्योंकि इस देश में ऐसे बहुत पुरुस हुए जिनके आसपास विश्वास जगा इसलिए इस देश के पास अंधर विश्वास भी जादा है बुद्ध यहां हुए महाविर यहां हुए कृष्ण यहां हुए अपूर्व पुरस यहां हुए सरहपा और गोरख और कबीर और नानक और दादू और रेडास और फरीद एक जाकत हुए दियों की परंपरा है यह देस तो एक दिवाली मनाता रहा है यहां दियों पर दिये जलते चले गए जहां इतने दिये जले वहां सभावता बहुत से बुझे दियों की पूझा भी होगी दिये जब जलेंगे तो एक दिन बुझेंगे और इतनी हिम्मत हम नहीं जुटा पाते मुह लग जाते आसक्तियों बन जाती भेवी पकड़ जाते मैं सत्चित आनंद हूँ सुद्ध बुध आत्मन हूँ मुझे संसार के क्रिया कलापों से क्या जगत के सब व्यापार माया भी है मुझे किसी की निंदा नहीं चूती और निस्तुती मैं अमरत पुत्र हूँ यह मेरी अपनी अनुभूती जो सदा बनी रहती है आपके इस धर्म चक्र प्रवर्तन के महत कारी में मैं आपको सहयोग देना चाहता हूँ और जगती के छितिच पर धर्म ध्वच को लहराते देखना चाहता हूँ अता आपसे एकांत में भेट की आकांच है पंडित मंसाराम सास्त्री कमाल कर दिया अब जब सारा जगत माया ही है तो तुम किस जगती के छितिच पर धर्म ध्वच को लहराते हूँ देखना चाहता है जब सारा जगत माया ही है तो मुझसे क्या करोगे एकांत में मिलकर फिर क्या एकांत और क्या भीर सब माया है कैसी बहकी बहकी बात है कर रहा है मगर कासी निवासी हैं पंडित मंसाराम सास्त्री कासी निवासीयों से और इस से बहतर कुछ आसा नहीं क्या गजब की बात है कहीं पहले लेकिन पीछे ढोल अपनी पोल खुदी उहा गए एक युवती मनोवज्यानिक के पास पहुंची और कहने लगी नप परिशान हो गई लोग मुझे निलज्ज कहते और मैं तो कोई कारण नहीं देखती और जहां जाओ वहीं जो देखो गई मुझे निलज्ज बतलाता है तो आप मुझे बताएं कि क्या मेरी निलज्ज जिता है क्या मुझे में कमी मैं सुधार करने को त्यार हूं मेरी जिंदगी दूभर कर दी इन लोगा उस मुनोवज्यानिका देवी पहले मेरी गोदी से उतर के सामने की कुरसी पे बैठ फिर आगे बात हो पंदित मंसराम सास्त्री थोड़ी तो अकल का उभियोग करो तुमी सब को देख के तुम भैंस को बड़ा कहने लगा अकल से भी बड़ी भैंस क्या प्यारे प्यारे सब्द तुमने कहे सबुधार मैं सच्चित आनंद हूं भैं यहां कैसे आये काहे के लिए आये कासी से यहां तक का किस्ट किया है माया में यात्र करते सर्म नहीं आती है माया की रेल गारी में बैठे माया की टिकेट खरीदी रास्ते में माया का भूजन किया हो तरह तरह की मायाएं रास्ते में पड़ी होंगी आंखें बंद रखनें पड़ी होंगी कहां कासी नगरी तरलोक में न्यारी उसको छोड़के कहां चले आये तो यहां पुना में क्या कर रहे हो पुना में तो और सीन लग गए पुने जिसे गदे के सिर पे सीन रूगा है इधर को सीमी मार दे सम्माया बिखर जाए यह तुम आये कहां कहते मैं सचित आनंद हूँ अब क्या कमी रही सुद्ध बुद्ध आत्मा है मुझे संसार के क्रिया कलापों से क्या जगत के सब व्यापार माया भी हैं मुझे किसी की निंदा नहीं छूती और नईस्तो थी मैं अमरत पुत्र हूँ क्या कहूँ तुम्हें पंडित मंसा राम सास्त्री कहूँ कि पंडित तोता राम सास्त्री कहूँ और फिर पीछे से सारी बात गरबट हो गई वह हो ही जाती लाख छिपाओ बात खुली जाती हाथी भी निकल जाया तो पूछा टक जाती एक महिला अपने बीमार पती को देखने अस्पताल गई और उसकी तबियत का हाल पूछा पती ने का बुखार तो तूट गया अब टांग में दर थे पत्नी बोली ललू के पापा गवराओ मजी अरे जब बुखार ही तूट गया तो टांग भी तूट चाहिए एक पंडिक ने पिवाह किया एसे तो सब माया है मगर सोचा होगा कि कम सकम माया से इस महिला को मुक्त करे सो बिवाह किया बिवाह के बाद सुहागरात के दिन पंडिक तो भरही हुआ था सो चर्चा ही यूँ सुरू हुई बोले अपनी पत्नी से प्रेम अंधा होता है यूँ बोलते जा रहा है प्रेम अंधा होता है और कपड़े उतारते जा रहा है पत्नी ने का होता होगा जी पर पड़ोशी तो अंधे नहीं अले खिर्की का परदा तो दिरा दो एक यूटी एक साधू के पास गई और बोली महराच आपने एक प्रवचन में कहा था एहनकार ही सबसे बड़ा पाप ही पर जब मैं सीसा देखती हूँ तो सोचती हूँ मैं कितनी सुंदर हूँ तो मुझे बहुत एहनकार हो जाता हूँ मैं क्या करूँ साधूने का बच्चा है गलत फेमी कोई पाप ने पंडित मंसराम सास्त्री हे कासिनिवासी तोताराम यह सब ज्यान का कच्रा हटाओ इसमें तुम्हारा कोई भी अनभव नहीं रक्ति भर अनभव नहीं और नाराज मत होना यह मेरा स्यूजी वाला रूप है ऐसे तोलूंगा और पंडितों को तो छोड़ता है नहीं उन्से मेरा प्रेम और प्रेम तो अंधा होता ही तो पंडित मेरे हाथ में पढ़ जाए तो मैं उसके साथ वही बैवार करता हूं जो हीरा जोरी के हाथ में पढ़ जाए तो उठाई चेनी और लगे अच्छे आ गए एक आंट में तो देखेंगे पहले यां भीर में तो देखेंगे अगर बचे रहे तुम तो एक आंट में भी देखेंगे कहां की बाते कर रहे हो कि आपके इस धर्म चकर प्रवर्तन के महतकारी में अरे इस माया भी सिंसान में कोई महतकारी होता है कि कोई धर्म चकर प्रवर्तन होता है सब खेल है भाईया मैं कोई धर्म चकर प्रवर्तन वगरे नहीं कर रहा है ऐसी जंजिटों में कौन पड़े सब माया है इसमें क्या जंजिटों किसको छुटकारा दिलवाना किस चीज से छुटकारा दिलवाना कुछ बंधन हो तो छुटकारा हो यहां बंधन ही नहीं लोग तो मुक्त हैं ही यह सब मुक्त पूरुस बैठे हुग तुम किसी से पूछने में कोई भी कहदेगा मैं सच्चे तानंद सुद्ध बुद्ध आत्मन यहां मेरे पास बुद्धों की जमात यहां कभी कभी कोई बुद्ध कासी से आ जाता बाद है किसे प्रसंद हो रहा है वो प्रसंद हो रहा है कि दोहराओ मत दोहराने से कुछ भी नहीं होगा किसी महिला के आठ बच्चे थे जब भी कोई बच्चा किसी वज़े से रोता तो वह उसे मनाते हुए कहती देखो बेटा गलती करके रोते नहीं एक दिन बच्चों की सरारा से तंग आके वह रोने लगी और कहने लगी ऐसे बच्चों से तो बगेर बच्चों के अच्छे थे तब ही उसकी छोटी पुतरी उसे मनाते हुए बोली देखो मम्मी गलती कलके लोते नहीं सुनते सुनते बेटी भी सीक्के ज्ञान की बात है अब कासी में तो यह बचन हवा में डोल रहे हैं जहां जाओ वहीं बची नहीं सकते मैं अमरत्पुत्र हूँ ना निंदा छूती ना इस तुती तो क्या छूता तुम कुछ छूता है के नहीं तो मेरे पास यहां एक से गजब की महला हैं किसी को पिछल लगा हूँ और फॉरंगों के भाई दूर रहे चूना ना तब तुम्हें पता जायागा कि मिंदा इस तुती छोड़ो अभी कोई भाई भी छूते थी तो बस प्रांस अंगाट पड़ जाएगा यह माया कहां पीछे लग दे और मेरे पास इतनी देवियां है चोटी मोटी देवियां में नी चंडी घर साही हूँ चंडीयां भी पीछे लगा दूँगा खासी तक पीछे करेंगा और जब तक पैर छू के नगाओगे श्री गुरुवे नमा तक पीछे नहीं छोड़ेंगा तोतों की तरह दोराओं मत आदमी की तरह बाते करो मुझे दोखा न दे सकोगी दोखे कासी में चलते क्योंकि वहां बांकी भी तोते प्रेम के बारे में राधा किसी तनमेता पाकर एक प्रेमी का ने प्रेमी को लिखा अब दसा वह हो चुकी है कि मुझे हर आदमी में तुम दिखाई देते हूं इसलिए बोड़ाई इस्थिति में मुझसे मत पूछो मैं क्या कर रही हूं बिवस होकर मैं किसी और से बिवाय कर रही हूं अब जब सम्मे कृष्मी कृष्मी दिखाई पढ़ने लगा अब क्या किरुष्म कर राष्ता देख ये राधा बगरते हैं कि हमको सुम्मे कृष्मी कर दिखाई पढ़ते हैं बास अच नहीं हे ये Europा कर देती हैं कृष्मे कर दिखाई पढ़ने जब कृष्म दवार चले गये और कर किवाई धुवाय मचाई होई तो कोई गवालों की कमी थी अरे कई बांसली बजा रहे थी किसी को भी पकड़ लेती है कि है दैया कहां चले गए यह भाई यह बहुत दोना बाद मिले क्या रास रचाएं यह सब बाचीत कि सब में कृष्णी कनिया दिखाई पड़ रहे तुम जब तक अपने इस व्यर्थ के ज्ञान से मुक्त न होगे तब तक सार्थत दिशा में कोई यात्रा नहीं हो सकती इस जीवन में अज्ञान नहीं भटका था लोगों को मेरे देखे ज्ञान भटका था और तुम्हें उपनिशित का वज़न याद दिलाओ पंडित हो तुमने पढ़ा होगा मगर समझा नहीं होगा पंडित कभी समझते ही ने उनका काम पढ़ना ये अंत्रवक्त उपनिशित का वज़न है अज्ञान तो भटकाता ही लेकिन ज्ञान महा अंदकार में भटका देता है क्या अधबत लोग रहे होगे अभी ये उपनिशित की रिष्य को अगर कच्छ जाना होता है बिलकुल नहीं जासे है यहाँ कहाँ चले आ रहे हैं खतर पैदा हो जाएगा संस्कृती को ये उपनिशित की रिष्य को तुम जीने देते जो कहरा है कि अग्ञान तो निशिती अंदकार में भटकाता है लेकिन ज्ञान महां अंदकार में भटका देता है और इससे बड़ी करांती की क्या बात हो सकती है क्यों अग्ञान से भी जादा बड़ी भटकन ज्ञान से पैदा हो जाती अज्यानी को कम सकम इतना बोध तो होता है कि मैं अज्यानी तो एक विनमरता होती एक सरलता होती एक सहजता होती अज्यानी में एक बलापन होता है निर्मलता होती अकड नहीं होती वो खहता है मैं जानते हैं कुछ तो अकड भी क्या ग्यान अकड लाता है और थोथी अकड क्योंकि तुमने सीख लिया है सांस्त्र कंठस्त कर लिये अब उनको दोरा रहे हूँ एक पंडित एक तोता खरी देने गए क्योंकि उनके विरोधी पंडित ने अपने घर के सामने एक तोता लटका रखा था जो गायत्री का मंत्र बोलता था उससे उनकी प्रतिष्ठा को धक्का लग रहा था उनके ग्रहक छेने जा रहे थे ग्रहक कहते थे महराज तुम्हें क्या पता है अरे वहाँ देखू वो है महापंडित उसके तोते भी गायत्री बोलते सो वो भी विचारे गयत्री की दुकान पिक भहिया कोई तोता दो कुछ ऐसा तोता दो कि गायत्री को भी मात कर दो उसने का है एक तोता मेरे पास और ऐसा तोता कि हिंदू को भी फास है मुसल्मों को भी फास है अरे ऐसे गजब का तोता है बिल्कुल गांधिवादी तोता अल्ला इस पर तेरे नाम सबको सन्मत ही दे भगवान आधुनिक तोता ये कहां गायतिरी मंद्र लगा रखा है कहां दिखाओ कहां है तुम्हारा तोता ले गया हो से अंदर तोता बिल्कुल बैठा हुआ था खादी के कपड़े पहने हुए गांधिवादी टोपी लगाये हुए पांस ही एक छोटा सा चर्खा रखा था पंदित ने भी कहा कि स्री गुरुबे नमा रिगजब का तोता एदम सुद्ध खादी पहने सामनी रखा हुआ है चर्खा इसके संब्द में कुछ और समझाओ उस दुकांदान ने का इसके पैर में देखते हैं बाहें पैर में एक धागा बंदा है इसको खीच दो कि एकदम उपनिशित के सूतरों पर सूतर बोलने लगता है और इसके दूसरे पैर में देख रहें दूसरा दागा बंदा हुआ है किसी को दिखाई भी नहीं पड़ेगा बिलकुल महीं दागा अगर उसको खीच दो एकदम कुरान की आयते बोलता है मुसलमान आय तो ये खीच देना हिंदू आय तो यी खीच देना दोनों पर तम्हारा कबज़ा हो जाया हिंदू भी आएंगे、 मुसल्मान भी आएंगे तोता तो गजब का है एक बात पूछू अगर दोनो धाग एक सांध खींच दू तो तोता बोला उल्लू के पठ्थे अगर दोनो धाग एक सांध खींच होगे तो धराम से नीचे न गिर पढ़ें तोतो में भी थोड़ी जाद आकल है तुम भी क्या बात कर रहे हो यहां कोई धर्म चकर परवरतन वगरे नहीं हो रहा है यहां तो मौच है, मस्ती है यह तो मैखाना है, मदुसाला है यहां तो प्यक्रों की जमात है, यह रिंद बैठे यहां तो अद्रस सराब पी जा रहे ही, पिलाए जा रहे अगर पीना हो, तो पीओ और अगर हिम्मत हो, तो ही पीपाओगे क्योंकि यहां किसी परंपरा की बात नहीं हो रही यहां सुद्ध सत्यक की बात हो रही यहां किसी परंपरा का पोशन नहीं क्योंकि मैं मानता ही नहीं कि परंपरा और सत्य का कभी कोई संबंध होता है सत्य तो सदा नूतन होता है नित नूतन होता है जैसे सुभे की ओस के करण इतना ताजा होता है ये तुम बकवास छोड़ दो कि मैं सच्चित आनंद हूँ सुद्ध बुद्ध आत्मन हूँ मुझे संसार के क्रिया कलापों से क्या अभी बहुत तुम्हें संसार के क्रिया कलापों से मतलब अभी तुम जक्ती के छिदच पर धर्म दोच को लहराते देखना चाहते अभी जंडा उंचा रहे हमारा तुमारी बुद्धी वहीं अठकी और जंडा वंडा किसको उंचा करना है डंडा उंचा करना रहता लोगों जंडा तो बहाना है पहले तो तुम ये कच्रा छोड़ो अगर मेरे पास आना है तो ये कच्रे को छोड़ के आओ अग्यानी हो के आओ मेरे द्वार को ले ग्यानी हो के आओ बिल्कुल दौपन्थ मैंने दौपर इस पूरे आशरम में एक ही आद्मी को संथ कहता हूं याँ पांच हजार पी आखड़ों में एक ही संथ है उनको बाहर बिठा रखा तुम पूछो का क्यों क्यों कि वो बिल्कुल अंठसंथ है और अंठसंथ दूसरे अंट संटों को फौरून पहिचान लेता था तर फॉसक्रण अधर चैनल उनने तुम्हें कैसे घुसाने दिया यही आश्चे दिया कभी कभी बांग वगरे पी जाते हैं अब संत ही है तो संतों का क्या संत और बांग ना पीए भांग वगरे पी गए देखता हूँ लो लो तर घुसा है नहीं तुँ पहली, तुम्हें वही वहें से विता कर दे, ग्यानियोंके लिए दर्वाजा बन Cham detailed अग्यानियों के दौर खुला है, मेरा हृर्दक खुला है, क्योंकि अग्यानियों को बदला जा सकता है अग्यानियों के साथ तो फिजूल मेहनत होती है पर्षिम का बहुत बड़ा संगीतग वेजनर जब भी किसी को सिस्थिक की तरह सुईकार करता था तो कहता था पहले कहीं संगीत तो नहीं सीखा अगर संगीत सीखा हो तो रस्ता लगो बहां निकलो और अगर जित करोगे तो दुग नी फीस लूँगा जिसने संगीत नहीं सीखा उसको मैं सिखाता हूँ सभावता जो लोग संगीत सीखे होते हो कहते यह तो उल्टी बात कर रहे हैं आप हमने वर्षों महिनत करके सीखा है हमसे तो कम फीस लेनी चाहिए वो कहता पहले बुलाना भी तो पड़ेगा वो महिनत कौन करेगा पंडित मंसाराम सास्त्री पहले तो तुमारा सास्त्री पन मिटाना पड़ेगा पंडित पन मिटाना पड़ेगा तब कहीं जाके कुछ बात बन सकती अभी तुम धर्म धोज वगर न फैराओ अभी तो तुम्हारे जीवन में दिया जल जाया यही काफी